आज हम डिस्कस करेंगे एक रियर ड्राइव सिस्टम का engine mechanism इन डिटेल। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो इंजन हमारे पास गिवन है, इस इंजन के अंदर हमारे पास कौन-कौन सी ऐसे कंपोनेंट्स होते हैं, किस तरह मूव कर रहे होते हैं, वो सारे के सारे हम इस वीडियो में जानेंगे। नॉर्मली हमारे पास rear drive system axial direction में होता है। हम इसकी दूसरी तरफ चलते हैं और इसके रिक्वायर्ड कंपोनेंट्स देखते हैं। सबसे पहले हमारे पास इंजन के टॉप साइड पे, यहाँ पे बिल्कुल टॉप पे ये कैम शाफ्ट होती है। कैम शाफ्ट के ऊपर डिफरेंट कैम्स होते हैं जो रोटेट कर रहे होते हैं। ये देख सकते हैं हमारे पास डिफरेंट कैम्स रोटेट कर रहे हैं यहाँ पे। इनकी रोटेशन की वजह से जो नीचे वॉल्व्स हैं वो ओपन और क्लोज हो रहे हैं। आ, कुछ वॉल्व्स हमारे पास ब्लू में शो हो रहे हैं और कुछ रेड में शो हो रहे हैं। ब्लू वाले जो हैं वो इनलेट वॉल्व्स हैं और रेड वाले आउटलेट वॉल्व्स होते हैं। तो इस तरह हमारे पास टोटल इस इंजन में फोर पिस्टन्स हैं और टू का हमारे पास ये वाला क्रॉस सेक्शनल एरिया गिवन है। तो इनको हम ज़रा डिटेल में देखते हैं किस तरह से हमारे पास ये मूवमेंट जनरेट हो रही है पिस्टन्स की। कैम शाफ्ट की हमने देख ली और ये कैम शाफ्ट हमारे पास रोटेट हो रही है। इसकी रोटेशन की वजह से इनलेट और आउटलेट वॉल्व्स हमारे पास रिक्वायर्ड टाइमिंग्स पे ओपन और क्लोज हो रहे हैं। इसके बाद यहाँ पे हम देखते हैं सबसे पहले हमारे पास जो फ्यूल और एयर का मिक्सचर, ये ब्लू वाला जो यहाँ पे शो हो रहा है, यहाँ से इन किया जाता है और चारों सिलेंडर्स पे हमारे पास फ्यूल और एयर मिक्सचर इन होता है। इन होने के बाद हमारे पास पिस्टन्स के अंदर जो है वो फ्यूल और एयर मिक्स हो रहा होता है। इसी को हम ज़रा टॉप से दोबारा से व्यू करते हैं। यहाँ पे हम अगर फोकस करते हैं अपने किसी लेफ्ट पिस्टन पे, सबसे पहले जो लेफ्ट पिस्टन, ये इनलेट वॉल्व ओपन हुआ, यहाँ से फ्यूल और एयर का मिक्सचर इन हुआ, पिस्टन ने कंप्रेस किया, एक्सपैंड हुआ और चौथी स्ट्रोक में हमारे पास आउटलेट वॉल्व खुला और यहाँ से एग्जॉस्ट हो गया। ये टोटल फोर स्ट्रोक साइकिल होती है। एक साइकिल हमारी फोर स्ट्रोक्स पे मुश्तमिल होती है और इसमें हमारे पास एक स्ट्रोक में इनलेट फ्यूल और एयर मिक्सचर आता है और दूसरी और तीसरी स्ट्रोक में एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन होती है और चौथे स्ट्रोक में आउटलेट वॉल्व के ज़रिए ये बाहर आ जाता है। ये जो रेड वाले शो हो रहे हैं ये हमारे पास आउटलेट वॉल्व है जो एग्जॉस्ट कर देती है इसको। यहाँ से पिस्टन की लीनियर मूवमेंट नीचे ये जो ब्लैक कलर में शो हो रहा है इसको हम दूसरी तरफ से देखते हैं।
यहाँ पे ये जो हमारे पास ब्लैक कलर में शो हो रहे हैं इसको कहते हैं क्रैंक शाफ्ट। क्रैंक शाफ्ट जो है हमारे पास यहाँ पे पिस्टन्स की लीनियर मूवमेंट को रोटेशनल मूवमेंट में कन्वर्ट कर देता है। अब हमारे पास यहाँ पे ये जो क्रैंक शाफ्ट की मूवमेंट है इसको हमने ट्रांसफर करना है व्हील्स के ऊपर। तो इस क्रैंक शाफ्ट को हम डिस्कस करते हैं। क्रैंक शाफ्ट की मूवमेंट जो है वो हमारे पास एक रोटेशनल मूवमेंट होती है और इसी रोटेशनल मूवमेंट को हम बाकी और mechanisms को मूव कराने के लिए भी यूटिलाइज करते हैं। यहाँ से हमारे पास क्रैंक शाफ्ट की मूवमेंट एक पुली के ज़रिए, ये वाली, ये वाली जो पुली है इसके ज़रिए इस मूवमेंट को और डिफरेंट mechanisms में ट्रांसफ़र करते हैं। ये हम देख सकते हैं पुली एंड बेल्ट सिस्टम है जो इसको ट्रांसफ़र कर रहा है। यही चीज़ कैम शाफ्ट की रोटेशन भी एक्चुअली में अब मूवमेंट हो रही है हमारी क्रैंक शाफ्ट की वजह से। ये यहाँ पे इसका पुली एंड बेल्ट मैकेनिज्म है जो क्रैंक शाफ्ट की मूवमेंट को ही ट्रांसफर कर रहा है कैम शाफ्ट में, और इसी तरह और भी डिफरेंट मैकेनिज्म जो हम देख सकते हैं, different belt and pulley drive system है, ये हमारे कन्वर्ट कर रहे हैं। तो एक्चुअली में इस पॉइंट पे हमारे पास सब कुछ कन्वर्ट हो रहा है क्रैंक शाफ्ट की मूवमेंट को ही और डिफरेंट मूवमेंट्स में। तो आई होप आपने इंजन का जो है वो इनर मैकेनिज्म देख लिया होगा। इसी तरह हम और भी डिफरेंट mechanisms लेके आएंगे। तो अगर ये वीडियो पसंद आती है तो please do subscribe the channel. Thanks for watching this video.